स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। कोशिका भित्ति और कोशिका झिल्ली से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये सारे multiple choice questions next first grade की तैयारी करने वाले, SET की प्रिपरेशन करने वाले और सेकंड ग्रेड की प्रिपरेशन करने वाले सभी स्टूडेंट्स के लिए समान समान रूप से उपयोगी हैं। तो आप सभी स्टूडेंट्स इनकी प्रैक्टिस करें, क्योंकि ये जितने भी एग्जामिनेशन हैं इन सभी में बेसिक Biology के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले आप अपना बेस मजबूत करिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिका झिल्ली का रचक नहीं है? कोलेस्ट्रॉल, ग्लाइकोलिपिड्स, प्रोलिन, फॉस्फोलिपिड्स। तो बिल्कुल आपका आंसर जाएगा यहाँ पर प्रोलिन। आप आंसर लगा देंगे सी। कोलेस्ट्रॉल होता है, ग्लाइकोलिपिड्स होते हैं, फॉस्फोलिपिड्स भी पाया जाता है। प्रोलिन अमीनो एसिड है जो कि कोशिका झिल्ली में नहीं मिलेगा, हालांकि कोशिका झिल्ली में प्रोटीन्स पाई जाती है, इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक। तो प्रोलिन आप यहां पर आंसर लगा देंगे। म्यूरेमिक अम्ल किसकी कोशिका भित्ति में उपस्थित होता है? जीवाणु एवं नीलहरित शैवाल, हरी शैवाल में, यीस्ट में, सभी कवक में। तो म्यूरेमिक एसिड की हम बात करें, जिसे हम पेप्टिडोग्लाइकान भी बोलते हैं, तो मुख्य रूप से जीवाणु और ब्लू ग्रीन एल्गी में दिखाई देता है। तो आपका आंसर हो जाएगा ए। हरे शैवाल, यीस्ट में और सभी कवकों में। यीस्ट में काइटिन की बनी हुई कोशिका भित्ति होती है, हरी शैवाल में सेलुलोज वगैरह, हेमिसेलुलोज वगैरह पाए जाते हैं। तो जीवाणु और नील हरी शैवाल में म्यूरेमिक अम्ल यहाँ पर पाया जाएगा कोशिका भित्ति में। क्वेश्चन नंबर थ्री के आगे हम बात करते हैं, प्राथमिक कोशिका भित्ति का निर्माण कौन सी कौन सी विधि के द्वारा होता है? स्तराधान, जिसे हम एपोजिशन मेथड भी बोलते हैं, कणाधान जिसे हम इंटरसेप्शन मेथड भी बोलते हैं, ए एंड बी दोनों, या अध्यारोपण। तो यहां पर आपका आंसर हो जाएगा प्राथमिक कोशिका भित्ति का निर्माण कणाधान मेथड से पाया जाता है, यानी कणों के रूप में भित्ति का निर्माण होगा। द्वितीयक कोशिका भित्ति का निर्माण होता है कणाधान, स्तराधान एवं बी दोनों ही अध्यारोपण के द्वारा। तो बिल्कुल दोनों ही मेथड के द्वारा होता है, इंटरसेप्शन और अपोजिशन, कणाधान और स्तराधान। कणाधान में कणों के रूप में कणीय पदार्थ जमा होकर झिल्ली को बनाएंगे और स्तराधान में लेयरिंग होगी या स्तर बनकर भित्ति का निर्माण होगा। तो द्वितीयक कोशिका भित्ति में दोनों ही मेथड पाए जाते हैं निर्माण में, ये आप ध्यान देंगे। प्लाज्मोडेस्मेटा हमने कई बार पढ़ा है कि प्लाज्मोडेस्मेटा केवल प्लांट कोशिकाओं में पाए जाते हैं। कोशिका भित्ति के छिद्र हैं, कोशिका झिल्ली के छिद्र हैं, या जीव द्रव्य संपर्क सूत्र है, एवं भी दोनों। तो बिल्कुल ये जो हो जाएंगे आपके जीव द्रव्य संपर्क सूत्र हो जाएंगे।
एक प्रश्न हमारा छूट गया है, उसे भी हम कर लेते हैं। कोशिका दीर्घीकरण के समय कोशिका भित्ति में वृद्धि किसके द्वारा होती है? यानी कोशिका जब इलोंगेट होगी तो कोशिका भित्ति में वृद्धि किसके द्वारा होगी? तो ये भी अच्छा प्रश्न है। तो उस समय कोशिका भित्ति में वृद्धि जो होगी वो कणीय पदार्थों के जमाव के द्वारा होगी और कणीय पदार्थों का जो जमाव होता है वो कणाधान विधि के द्वारा पाया जाएगा। बिल्कुल आपका आंसर यहाँ पर भी हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप सारे प्रश्नों के आंसर कॉपी में लगाएंगे। आप भी अपनी कॉपी बना लीजिए और उसमें लगाते हुए चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं। कौन सा तत्व मुख्य रूप से मध्य पटलिका में पाया जाता है? तो जो मध्य पटलिका वो कैल्शियम और मैग्नीशियम के पेक्टेट से बनती है। तो कैल्शियम जो है वो मुख्य रूप से मध्य पटलिका में पाया जाएगा। हालांकि मैग्नीशियम भी होता है, लेकिन मुख्य रूप से जो होता है वो कैल्शियम पाया जाएगा, आप याद रखेंगे। लिग्नीकृत कोशिका भित्ति किसकी विशेषता है? लिग्निन। स्क्लेरेन्काइमा में लिग्निन पाया जाएगा दृढ़ोत्तक में। तो ये किसकी विशेषता है? तो बिल्कुल आप लोगों ने देखा है कि जो वेसल्स होती है उनमें लिग्नीकृत कोशिका भित्ति मिलती है। सू सेल्स सू ट्यूब्स में नहीं मिलेगी, ऑल ऑफ the above आपका आंसर नहीं होगा। तो जो वेसल्स है वहां पर लिग्नीकृत कोशिका भित्ति पाई जाएगी। जाइलम के अंदर जो वेसल्स पाई जाएगी वहां पर स्क्लेरेन्काइमेटस या दृढ़ोत्तक से बने हुई लिग्नीकृत कोशिका भित्ति पाई जाती है। शू सेल्स और सू ट्यूब्स फ्लोएम के एलिमेंट्स हैं। कोशिका झिल्ली में कितने एंजाइम मिलते हैं? बीस, तीस, चालीस या मोर देन पचास। तो बिल्कुल कोशिका झिल्ली में थर्टी एंजाइम्स पाए जाते हैं। डायरेक्ट आपको याद करना है। कोशिकाएं आपस में कैल्शियम पेक्टेट परत द्वारा जुड़ी रहती है जो कहलाती है, यानी कैल्शियम पेक्टेट की हम बात करें तो प्राथमिक कोशिका भित्ति, द्वितीयक कोशिका भित्ति, मध्य पटलिका, तृतीयक कोशिका भित्ति। तो बिल्कुल कैल्शियम के पेक्टेट जो है वो मध्य कोशिका भित्ति या मध्य पटलिका में पाए जाते हैं। शब्द प्लाज्मोडेस्मेटा सर्वप्रथम उपयोग किया गया था लियोन हॉक के द्वारा, डी दवे के द्वारा, स्ट्रासबर्गर के द्वारा, पोर्टर के द्वारा। तो यहां पर आपका आंसर चला जाएगा स्ट्रासबर्गर। लियोन हॉक ने सबसे पहले जीवित सेल को देखा था, जीवित कोशिका को देखा था। डी दवे ने लाइसोसोम को खोजा था और पोर्टर ने एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की डिस्कवरी की थी। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। कोशिका भित्ति उपस्थित होती है पादप कोशिका में, प्रोकैरियोटिक कोशिका में, शैवाल कोशिका में, उपरोक्त सभी में। तो कोशिका भित्ति सभी में पाई जाती है। तो आपका आंसर हो जाएगा डी। किस प्रकार की कोशिका सतही संधियां उपकला ऊतक में अधिकता से पाई जाती है, यानी एपिथेलियम टिश्यू में कौन सी सतही संधियां मिलेगी? नेक्सस, जिसे हम गैप जंक्शन भी बोलते हैं, डेस्मोसोम्स, बिल्कुल डेस्मोसोम्स एपिथेलियम ऊतक में पाए जाएंगे, जोना ऑक्लूडेंस या टाइट जंक्शन या प्लाज्मोडेस्मेटा। तो बिल्कुल आपका आंसर यहां पर हो जाएगा डेस्मोसोम्स। जोना ऑक्लूडेंस जो है वो भ्रूणीय झिल्लियों में पाया जाएगा। नेक्सस या कनेक्शन की हम बात करें तो ये दूसरी कोशिकाओं में मिलता है और मुख्य रूप से उपकला कोशिकाओं या उपकला ऊतकों में डेस्मोसोम्स यहाँ पर पाए जाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, कोशिका भित्ति की खोज की गई थी। तो बिल्कुल रॉबर्ट हुक ने जो कॉर्क कोशिकाओं में सेल की डिस्कवरी की थी, मुख्य रूप से उन्होंने कोशिका भित्ति को ही देखा था। तो रॉबर्ट ब्राउन ने केंद्रक की खोज की थी और विर्चो ने ऑमनिस सेलुला ई सेलुली स्टेटमेंट दिया था, all cells derived from pre existing cells, जितनी भी नई कोशिकाएं बनती है वो नई पूर्ववर्ती कोशिकाओं से बनती है, ये विर्चो ने कहा था। तो यहाँ पर आपका आंसर चला जाएगा बी। कोशिका भित्ति पदार्थ सेलुलोज, हेमिसेलुलोज, पैक्टिन, लिग्निन आदि किस कोशिकांग में संश्लेषित होते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया में, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, डिक्टियोसोम में या सभी में? तो प्लांट बॉडी में हम डिक्टियोसोम को गोल्जी बॉडी बोलते हैं, तो ये गोल्जी बॉडी में बनते हैं या डिक्टियोसोम में बनते हैं। प्लाज्मा झिल्ली का बटर सैंडविच मॉडल प्रतिपादित किया गया था डेविसन व डेनियली द्वारा, रॉबर्टसन द्वारा, सिंगर व निकोलसन द्वारा, बेंसन द्वारा। रॉबर्टसन ने इकाई कला सिद्धांत दिया था, सिंगर व निकोलसन ने फ्लूइड मोज़ेक मॉडल दिया था। तो यहाँ पर आपका आंसर चला जाएगा डेवी, डेविसन और डेनियली ने। कोशिका भित्ति होती है मृत व अपारगम्य, बिल्कुल मृत होती है लेकिन अपारगम्य नहीं होती है। मृत तथा पारगम्य बिल्कुल आपका आंसर बी हो जाएगा। जीवित नहीं होती है, अपारगम्य नहीं होती है, जीवित तथा चयनात्मक ये भी नहीं होती है, तो बी आपका आंसर लगा देंगे। प्लाज्मा कला में पाए जाने वाली परिधीय प्रोटीन है rhodopsin, spectrin, cytochrome oxidase, glycophorin. तो बिल्कुल स्पेक्ट्रिन जो है वो परिधीय प्रोटीन हो जाएगी, बाकी रोडोप्सिन, साइटोक्रोम ऑक्सीडेज जो कि माइटोकॉन्ड्रिया की आंतरिक झिल्ली में पाया जाता है, ग्लाइकोफोरिन, ये तीनों आंतरिक प्रोटीन है। तो आंतरिक प्रोटीन भी आप याद रखेंगे, इंटीग्रल प्रोटीन, और पेरिफेरल प्रोटीन में आपका स्पेक्ट्रिन आ जाएगा, एक्टिन भी होता है और एसिटिलकोलिन एस्ट्रेज भी होता है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स भी आप याद रखेंगे। स्पेक्ट्रिन, एक्टिन, एसिटिलकोलिन एस्ट्रेज ये परिधीय प्रोटीन में आएंगे, रोडोप्सिन, साइटोक्रोम ऑक्सीडेज और ग्लाइकोफोरिन और पोरिन्स ये इंट्रिंसिक प्रोटीन में या इंटीग्रल प्रोटीन में या आंतरिक प्रोटीन में आएंगे। कोशिका के बाह्यतम आवरण को प्लाज्मा कला नाम देने वाले वैज्ञानिक कौन थे? तो ये कितनी बार ये प्रश्न आया हुआ है। नागेली, सिंगर, ओवरटोन, जैक्यू प्लोवर, तो बिल्कुल जैक्यू प्लोवर आप आंसर लगा देंगे। सिंगर व निकोलसन द्वारा प्रस्तुत मॉडल में कौन से अणु अर्ध तरल रूप में पाए जाते हैं? सेमी फ्लूइड रूप में। तो बहुत अच्छा प्रश्न है। लिपिड, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, एंजाइम्स, तो लिपिड आप यहाँ पर आंसर लगा देंगे कि सिंगर और निकोलसन ने जो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल दिया था उसमें लिपिड के अणु अर्ध तरल रूप में पाए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 है, कोशिका कला की विशिष्टीकरण की रचनाएं हैं माइक्रोविलाई। तो माइक्रोविलाई मुख्य रूप से प्राणी कोशिकाओं में कोशिका झिल्ली के मॉडिफिकेशन होते हैं, इंटरडिजिटेशंस और डेस्मोसोम्स। तो ये सारे कोशिका झिल्ली के विशिष्टीकरण है। तो आपके आंसर आप लगा देंगे डी, आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी। दो कोशिकाओं के मध्य पाए जाने वाला संयोजन जिनमें अंतरा कोशिकाओं के मध्य अवकाश नहीं पाया जाता है, तो बिल्कुल tight junction, desmosome, zonula adherens, all. तो यहाँ पर नाम से पता चल जाएगा कि अवकाश नहीं है तो टाइट जंक्शन, या टाइट जंक्शन को हम जोनुला ऑक्लूडेंस भी बोलते हैं, ये आप लगा देंगे। सुमेलित करना है नेक्स्ट प्रश्न में हमारे को, macula adherens, zonula adherens, nexus और टाइट जंक्शन। तो टाइट जंक्शन को हम जोनुला ऑक्लूडेंस बोलते हैं, तो डी में आपका सी हो जाएगा, दैट आप बिल्कुल यहाँ से निकाल सकते हैं। मैक्यूला एडहेरेंस को हम स्पॉट डेस्मोसोम्स भी बोलते हैं, तो ए में आपका बी हो जाएगा। जोनुला एडहेरेंस को हम बेल्ट डेस्मोसोम्स कहते हैं, तो बी में आपका ए हो जाएगा। नेक्सस को हम गैप जंक्शन बोलते हैं और टाइट जंक्शन को हम जोनुला ऑक्लूडेंस बोलेंगे। तो आपका आंसर यहाँ पर आप सेकंड लगा लेंगे। बिल्कुल इन्हें आप याद करेंगे अच्छे से, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। फिर से सम्मिलित करना है, योनि की उपकला, मस्तिष्क की उपकला, गर्भाशय ग्रीवा और योनि की उपकला, अकशेरुकी की उपकला। यानी उपकला है तो डेस्मोसोम्स तो होने ही हैं। अब योनि की उपकला की हम बात करें तो योनि की उपकला में बिल्कुल यहाँ से आप देखेंगे तो स्पॉट डेस्मोसोम्स मिलते हैं, मस्तिष्क की उपकला में बेल्ट डेस्मोसोम्स मिलते हैं, गर्भाशय ग्रीवा और योनि की उपकला में हेमी डेस्मोसोम्स मिलते हैं और अकशेरुकी की उपकला में सेप्टेट डेस्मोसोम्स पाए जाएंगे। तो आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा वन। आप आंसर लगा लेंगे one. Next question number twenty five है, गैप जंक्शन जिसे हम नेक्सस भी बोलते हैं, में पारगम्यता का नियंत्रण कौन सा आयन करता है? Calcium ion, potassium ion, sodium ion या मैग्नीशियम आयन। तो गैप जंक्शन में जो इसकी इकाई होती है कनेक्शंस, उसमें कैल्शियम आयन मुख्य रूप से पाए जाते हैं। भ्रूण के विकास के दौरान पाया जाता है, तो अभी हमने पिछले क्वेश्चन में देखा है थोड़ी देर पहले कि भ्रूणीय झिल्लियों में मुख्य रूप से टाइट जंक्शन पाया जाएगा। तो आप डायरेक्ट यहाँ पर आंसर लगा सकते हैं, टाइट जंक्शन भ्रूणीय झिल्लियों की विशेषता है। प्लाज्मा झिल्ली की आंतरिक प्रोटीन होती है साइटोक्रोम ऑक्सीडेज, रोडोप्सिन, एक्टिन एवं बी दोनों। तो बिल्कुल बी आपका आंसर हो जाएगा। एक्टिन जो होती है वो परिधीय प्रोटीन होती है, बाकी रोडोप्सिन जो आंखों में रेटिना में हम देखते हैं, आंखों की जो रेटिना के अंदर जो हमारे शलाका रोड सेल्स है वहां पर रोडोप्सिन बनेगा और साइटोक्रोम ऑक्सीडेज माइटोकॉन्ड्रिया में मिलता है। तो ये दोनों आंतरिक प्रोटीन के उदाहरण है। वह रचना जो दो कोशिकाओं के बाह्य स्तर के अत्यधिक समीप आ जाना, अत्यधिक समीप यानी बहुत टाइटली वो क्लोज हो जाएगी, तो कौन से यहाँ पर बनेगी, तो नाम से आपको पता चल रहा है टाइट जंक्शन यहाँ पर बन जाएगा। कनेक्शन किसमें पाए जाते हैं, तो कनेक्शन जो है वो टाइट जंक्शन, गैप जंक्शन, ए बी दोनों या डेस्मोसोम्स, तो गैप जंक्शन की इकाई है कनेक्शंस। फेगोसाइटोसिस की खोज किसने की थी? Metchnikoff, Lewis, Monod, Robert Hooke. तो मैचनिकोफ ने फेगोसाइटोसिस को खोजा था और पिनोसाइटोसिस को सबसे पहले लेविस ने देखा था, ये भी आप याद रखेंगे। डेस्मोसोम में उपस्थित होते हैं tonofilament, transmembrane linker, gap junction, connection. तो टोनोफिलामेंट जो है वो डेस्मोसोम्स की विशेषता है।
फिर से क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में हमें मिलान करना है। मिसेली मॉडल, तरल मोज़ेक मॉडल, लिपिड लीफलेट मॉडल और इकाई झिल्ली मॉडल। तरल मोज़ेक मॉडल सिंगर और निकोलसन ने दिया था, तो बी में आपका बिल्कुल थ्री आ जाएगा। लिपिड लीफलेट मॉडल गोटर और गेंडल ने दिया था, तो सी में चार आ जाएगा। इकाई झिल्ली मॉडल रॉबर्टसन ने दिया था, तो डी में वन आ जाएगा। और मिसेली मॉडल हिलेयर और हाफमैन ने दिया था। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा ए। ए में टू, बी में थ्री, सी में फोर और डी में वन। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, प्लाज्मा झिल्ली में लिपिड के अणु व्यवस्थित होते हैं, शीर्ष समानांतर होता है उनका, साइड बाय साइड, पूंछ एक दूसरे के सम्मुख या यादृच्छिक। तो प्लाज्मा झिल्ली का जो तरल मोज़ेक मॉडल है उसमें डायग्राम में आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि पूंछ एक दूसरे के सम्मुख होती है, तो आपका आंसर चला जाएगा सी। कोशिका झिल्ली शब्द का प्रयोग किसने किया था? नागेली, क्रेमर, एवबी, जैक्यू प्लोवर। तो बिल्कुल नागेली और क्रेमर ने कोशिका झिल्ली शब्द का प्रयोग किया था। प्लाज्मा झिल्ली में लिपिड की उपस्थिति किसने बताई? सिंगर ने, निकोलसन ने, ओवरटोन ने या गोर्टन ने? तो लिपोइडल मॉडल जो है वो ओवरटोन ने दिया था। ओवरटोन ने प्लाज्मा झिल्ली में लिपिड की उपस्थिति बताई। तो स्टूडेंट्स, ये थर्टी फाइव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हमने हमारी Biology को अच्छे करने के लिए किए हैं। सेकंड ग्रेड के लिए मैं ये करवा रहा हूँ मुख्य रूप से, बाकी ये हर एक Biology बेस्ड एग्जामिनेशन के लिए उपयोगी है। बहुत बहुत धन्यवाद।